Hello everyone, very good evening, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर के जो हमारा science का exam स्पेशल सैंपल पेपर चल रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर 21 टू 26, ओके, वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन है कि give reason for the following, hydrogen gas is not evolve when most of the metal react with the nitric acid. कह रहा है कि हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं होती है when most of the metal जब है नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं। तो सेक्शन बी का आंसर देखिए क्या कह रहा है, hydrogen gas is not evolved when most of the metal react with the nitric acid with, with the exception of two metal magnesium and manganese, because HNO3 is a strong oxidizing agent, it oxidizes the hydrogen produced to the water itself get reduced into the nitrogen oxide N2O and NO2। मतलब जो हाइड्रोजन, अ, प्रोड्यूस होती है वो ऑक्सीडाइज हो जाती है, पानी बन जाती है, और जो HNO3 होता है ना वो रिड्यूस होकर के, मतलब जो HNO3 हुआ करता है वो रिड्यूस होकर के या तो आइदर N2O बन जाता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, या आपका NO बन जाता है, शायद इसको नाइट्रस ऑक्साइड बोलते हैं, और या तो NO2 बन जाता है। ओके, चलिए सेकेंड पार्ट पढ़ते हैं इस क्वेश्चन का। Second part, zinc oxide is considered as an amphoteric oxide, why? Important question है बच्चों ये, एम्फोटेरिक ऑक्साइड बहुत ही कम दिखा इस बार मेरे को, बट आ ही गया आखिर। Zinc oxide is considered as an amphoteric oxide. बच्चों आपको पता है कि कुछ ऑक्साइड होते हैं जो एसिड मिलाया जाए तो बेस के जैसे बिहेव करते हैं, अगर बेस मिलाया जाए तो एसिड के जैसे बिहेव करते हैं। जिंक ऑक्साइड उनमें से एक है। Zinc oxide react both with acid, acid as well as bases to form salt and water. Therefore ZnO यानी zinc oxide is considered as an amphoteric oxide. चलिए क्वेश्चन नंबर 21 का सेकेंड पार्ट देखते हैं। आ, देखिए sample of the four metal A B C D were taken and added to the following solution one by one. The result obtained by the tabulate, uh, tabulated as follows. तो देखिए ए मेटल ने किसके साथ रिएक्शन दी है, यहाँ दी है, यहाँ कुछ नहीं, यहाँ कुछ नहीं। ओके, आ, तो यहाँ पर इसने, अ, यहाँ पर ये रिएक्शन दी है जिंक सल्फेट। अच्छा आपको बताना है कि ये कुछ समझ में नहीं आ रहा, डैश का मतलब क्या है। यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट दिया है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ब्लैंक है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी जो है ब्लैंक है। ओके, डिस्प्लेसमेंट दिया है, ओके, जिंक सल्फेट में नो रिएक्शन, तो या तो आइदर यहाँ पे भी इनको नो लिखना था। ये चीज़ कुछ क्लियर नहीं हो रही कि ये कहना क्या चाह रहे हैं, मतलब या तो रिएक्शन हुई है या नो रिएक्शन हुई है, ठीक है ना। या खाली छोड़ रखा क्या हम लोगों के लिए कि इसको बताओ आप मेरे ख्याल से। चलिए तो देखते हैं, खैर क्वेश्चन पढ़ते हैं। Which of the most reactive metal, तो देखिए यहाँ पर जो रिएक्टिव मेटल, मेटल ए के बारे में, मेटल ए जो है रिएक्शन, अ, दे रहा है, आई थिंक ये भी दे रहा होगा, ये होगा देने का ये ख्याल से मेरे, ठीक ना। तो मेरे ख्याल से इस लिहाजा देखा जाए तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल मेरे हिसाब से ए होना चाहिए। तो चेक कर लेते हैं, अगर ए हुआ इसका मतलब वो रिएक्शन दे रहा है।
आ, यस, ये देखिए, हाँ, तो ये जो है based on the reactivity series the relative position of the metal, metal, sorry ऊपर वाला पार्ट पढ़ना था, मैं नीचे वाला पढ़ गया। ओके, ये तो हो गया, हाँ ये तो एम्फोटेरिक वाला था, सॉरी ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड वाला था क्वेश्चन। अच्छा एम्फोटेरिक वाले में देखिए मैं बता रहा था कि जिंक जो होता है, जिंक ऑक्साइड अगर एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो देखिए zinc chloride plus H two O water remove कर रहा है, सॉल्ट एंड वाटर, और अगर यहाँ पर ये बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है तो सोडियम जिंकेट बना के भी वाटर रिमूव कर रहा है। अब आ जाते हैं उस क्वेश्चन पे जो अभी हम कर रहे हैं, ये वाला क्वेश्चन है ना। Sample of the four metal A B C D were taken and added to the following solution one by one, the result obtained. ये आपके सामने रिजल्ट ऑब्टेन है, बट इसमें कंफ्यूजन है कि यहाँ पर इन लोगों ने डैश क्यों दे करके रखा है, ठीक है ना। अब देखिए मेटल ए है, मेटल ए कॉपर को डिस्प्लेस कर रहा है, मेटल ए आयरन के साथ कोई रिएक्शन नहीं दे रहा बट कॉपर को डिस्प्लेस कर रहा है, मतलब ए जो है कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है। अब जो मेटल बी है वो आयरन को डिस्प्लेस कर रहा है, कॉपर के साथ कोई यहाँ पे इन लोगों ने रिजल्ट नहीं दिया है, और जिंक के साथ जो है, जिंक के साथ ये नो रिएक्शन और सिल्वर नाइट्रेट को रिप्लेस नहीं कर रहा है, ठीक है ना, कोई रिजल्ट नहीं दिया। अगले में मेटल सी जो है आयरन के साथ नो रिएक्शन, कॉपर के साथ नो रिएक्शन, जिंक के साथ नो रिएक्शन एंड सिल्वर को ये रिप्लेस कर रहा है। और ये जो डी है ये चारों में नो रिएक्शन, तो मतलब सबसे समझ में आ गया कि सबसे जो लीस्ट रिएक्टिव है वो डी है। तो यहाँ पर अगर पूछेगा कि सबसे लीस्ट रिएक्टिव कौन सा है तो अपन बता सकते हैं डी सबसे कम रिएक्टिव है ना। और which is the most reactive, तो आप देखो कि इन सब में सबसे ज़्यादा जो एक्टिव है वो कौन सा है, इन सब में सबसे ज़्यादा जो एक्टिव है यहाँ पर देखो आयरन को रिप्लेस कर रहा है, बी रिप्लेस कर रहा है, और आयरन को बाकी को रिप्लेस करने की ताकत किसी के पास नहीं है, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आयरन को जब रिप्लेस कर पा रहा है, बी रिप्लेस कर पा रहा है, तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव यहाँ पे बी होना चाहिए। तो which is the most reactive metal, मेरे ख्याल से आंसर बी होना चाहिए। ए के बारे में देखो कुछ रिजल्ट नहीं दिया हुआ है, ए कॉपर को रिएक्ट कर रहा है और कॉपर जो होता है वो आयरन के नीचे आता है, है ना, तो ए जो होगा बी से कम होगा। अब कह रहा arrange A B C D in the reactivity, increasing reactivity, मतलब सबसे कम से लेके सबसे ज़्यादा की ओर रिएक्टिविटी में अरेंज करना। चलिए आइए देखते हैं यहाँ पे। हाँ, तो based on the reactivity series the relative position of the metal involve in the solution. ये देखो जिंक सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, फिर आयरन होता है, फिर कॉपर होता है और फिर क्या होता है, सिल्वर होता है, ठीक है ना। मतलब इनके पास जो मेटल्स हैं वो कौन कौन है, देखो भाई यहाँ पर जिंक है, जिंक के बाद आयरन आता है, मतलब रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे आगे कौन है, जिंक है। जिंक के बाद कौन है, आयरन है। आप आयरन के बाद कॉपर है, कॉपर के बाद क्या है, सिल्वर है। अब यहाँ पर ये देखो कि जिंक को डिस्प्लेस कौन कर पा रहा है, जिंक को कोई डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से जिंक को कोई डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है यहाँ पे। तो metal A is more reactive than copper and it is less reactive than iron.
जो मेटल ए है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है और लेस रिएक्टिव है किससे, आयरन से, सही बात है। Metal B is more reactive than iron and less reactive than zinc. Metal B जो है वो रिएक्टिव, एक minute, metal A is more reactive than iron and less reactive than, एक minute, more reactive than copper and less reactive than iron, मतलब कॉपर को तो रिप्लेस कर लिया है और आयरन से कम रिएक्टिव है, बिल्कुल सही बात है। और दूसरा वाला क्या कह रहा है कि मेटल बी जो है आयरन को रिप्लेस कर दिया तो आयरन से ज़्यादा है, जिंक से कम है। तीसरा वाला more reactive than silver and less reactive than other metal, और चौथा वाला जो है वो लीस्ट रिएक्टिव है, बिल्कुल सही बात है। तो मैंने करेक्ट आंसर दिया था जो मैंने बोला मेटल बी जो है वो मोस्ट रिएक्टिव है। अब ऑर्डर में देखिए सबसे पहले बी है, ओके, और सबसे लास्ट में कौन आ रहा है, डी आ रहा है। अब इसके बाद बच गई किसकी बारी, आपके पास सी और ए की। तो सीरीज देखिए, देखो ध्यान से, सी किसको डिस्प्लेस कर पा रहा है, C no reaction, C displace कर पा रहा है सिल्वर नाइट्रेट को, और डी किसको और ए बी किसको रिप्लेस कर पा रहा है, बी रिप्लेस कर पा रहा है, सॉरी, और ए, ए की बात है ना, बी तो टॉप पे है, और ए किसको रिप्लेस कर पा रहा है, कॉपर को। और सिल्वर जो कॉपर होता है वो सिल्वर से ऊपर आता है, मतलब जो ए होगा वो रिएक्टिविटी ऑर्डर में आगे होगा, है ना। तो ए जो होगा रिएक्टिविटी ऑर्डर में आगे होगा, तो सबसे कम डी, फिर उसके बाद कौन सा आएगा सी, फिर उसके बाद आएगा ए और उसके बाद आएगा बी। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन दिमाग की खपत मांग रहा है आपकी, थोड़ा सा इसको टाइम देना पड़ेगा आपको, इस तरीके से ये आंसर आ चुका है। चलिए तो फाइनली ये भी हो गया। देखिए ये जो लाइन लिखी हुई है ना, ये आपके मन के अंदर की चीज़ है, इसको आप लिखो या ना लिखो, ये बीच की लाइनों को इतना कोई ज़रूरी नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, State how concentration of auxin stimulates the, uh, cells to grow longer inside of the shoot which is away from the light. तो ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग एक बार देख करके पढ़ लीजिए। क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर यहाँ से शुरू होकर के यहाँ पे खत्म है, आपको टाइम दे रहा हूँ, प्लीज इसको पढ़ लीजिए। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 23, transpiration is the necessary evil, justify the statement. तो फिर से एक बार ये बायो का क्वेश्चन है, ट्रांसपिरेशन के बारे में दिया गया है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्रांसपिरेशन का है, इसको भी पढ़ लीजिए। क्वेश्चन नंबर 23 जो है ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है। देन क्वेश्चन नंबर 24 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए क्या दिया गया है, how is the required, how is required pH maintain the stomach and small intestine. Okay, how is required pH maintain is the stomach and small intestines.
पीएच मतलब मेंटेन होना चाहिए, कैसे होना चाहिए देखिए इसमें लिखा हुआ है। The required pH maintained in the stomach due to the ping, uh, presence of the HCl in the gastric juice and in the small intestine, and in the small intestine the required pH is maintained due to the secretion of the bile juice from the liver which is alkaline in the nature as well as intestinal juice is also alkaline. मतलब दो जूस यहाँ पे होते हैं, एक तो आपके पास में निकलता है बाइल जूस जो कि लीवर से निकलता है, दूसरा इंटेस्टाइनल जूस जो होता है वो कि अल्कलाइन होता है, इंटेस्टाइन से निकलता है, और तीसरा जो है आपका जो स्टमक से गैस्ट्रिक जूस निकलता है वो क्या होता है, एसिडिक होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 पढ़ते हैं। Question number 25, state whether an alpha particle will experience any force in magnetic field. First it is place in rest. तो आपको पता है कि रेस्ट में कोई पार्टिकल है तो नो फोर्स, कोई फोर्स जो है रियलाइज नहीं करेगा। It is, uh, moves in elect magnetic field parallel to the field lines. No, अगर मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो कोई फोर्स फील नहीं करता है। It moves in magnetic field perpendicular to the field lines. Yes, इस समय ये मैक्सिमम फोर्स जो है रियलाइज करेगा अगर पार्टिकल चार्ज पार्टिकल फील्ड के परपेंडिकुलर मूव करेगा। अगला, write the three ways to produce magnetic field. Magnetic field produce करने के तीन तरीके यहाँ पे लिखते हैं, बट चलिए पहले क्वेश्चन नंबर 25 का सोल्यूशन देख लेते हैं। If alpha particle is at rest in a magnetic field, it will experience no magnetic force. If alpha particle moves parallel to the magnetic field lines, it will experience no magnetic force in, force in this case also. If alpha particle moves perpendicular to the magnetic field lines, it will experience a maximum force of the electric field on it, magnetic field on it. In the direction of the force on alpha particle can be identified using Fleming left hand rule. मतलब इस समय जो फोर्स है, फोर्स की डायरेक्शन को आप फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल को यूज करके आप प्राप्त कर सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन क्या दिया, write the three ways to produce the magnetic field. Magnetic field produce करने के कोई तीन तरीके बताइए। So magnetic field can be produced by made the available और made available, uh, to a place wherever required by using first a permanent magnet or an artificial magnet like bar magnet, horseshoe magnet you can use to produce magnetic field. A straight current carrying conductor is used to produce a magnetic field. A flow of current in a solenoid is also used to, uh, produce magnetic field. Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है देखिए। Question number 26, kidney produces, kidney produces 180 liter of the filtrate, 1 liter of the filtrate per day, but amount of urine release 1.5 to 2 liter per day. Justify this statement. बढ़िया क्वेश्चन की किडनी जो होती है पर डे में 180 लीटर ब्लड छान देती है। जो किडनी होती है वो 180 लीटर ब्लड जो होती है हमारे शरीर से छान करके दे देती है, मगर जो हमें यूरिन यानी कि जो मूत्र हमें प्रेजेंट होता है, जो हम यूरिन एक्स बाहर छोड़ते हैं, वो 1.5 से लेके 2 लीटर हुआ करता है। क्यों होता है ऐसा? देखिए answer, kidney produces 180 litre filtrate per day but the amount of urine is release 1.5 to 2 litre per day. This is due to the phenomenon of the selective re Selective reabsorption, selective reabsorption that absorb 99% of the filtrate and helps in the concentration of urine. Okay, yes, that selective reabsorption that absorbs 99% of the filtrate and helps in the concentration of urine. चलिए ये भी क्वेश्चन हो गया, ये बायो से था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, question number 27। Okay, observe the figure given and answer the following question. ये देखिए कॉर्क है, यहाँ से गैस निकल रही है, यहाँ के जिंक ग्रेनुअल्स डले हुए हैं, तो रिएक्शन मुझे याद है कौन सी होती है, जेड एन प्लस मेरे ख्याल से डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, मतलब एच टू एस ओ फोर है, तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा Z N S O four plus hydrogen gas यहाँ से बाहर निकल जाएगी, मतलब कौन सी गैस निकलेगी, हाइड्रोजन गैस। अब पढ़ते हैं, how will you test the gas for which is liberated out the experiment. तो सबको पता है पॉप साउंड टेस्ट होता है। Which write the chemical reaction, अभी लिख देंगे which type of chemical reaction taking place is, तो ये कौन सी रिएक्शन है, ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट या डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। इट इज एन एक्सोथर्मिक, हाँ फ्लास्क गर्म हो जाता है इसलिए ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन ही है। चलिए देखते हैं। Yes, X is a hydrogen gas. The gas liberated is a hydrogen and it can be, uh, and can be tested by taking a burning matchstick near the mouth of the test tube which, uh, which the reaction taking place. This gas will burn, burn with a popping sound. Absolutely, that gas will be a hydrogen. Zinc plus H two S O four equal to Z N S O four plus H two. भूलिएगा नहीं बेटा, जिंक की स्टेट सॉलिड है, H two S O four aqueous है, Z N S O four बनेगा aqueous and hydrogen gases form में बाहर निकलेगी। And the type of reaction is displacement. Also it is an exothermic reaction as heat is involved here. Next question की तरफ चलते हैं, question number 28। A metal M, which is one of the good conductor of the heat and electricity, is using for electric wires, is found in nature in sulfide ore of M2S. Exactly भाई पता चल रहा है, अगर मेटलर्जी आपने पढ़ी हो तो ये Cu2S यानी कि कॉपर सल्फाइड होना चाहिए, क्योंकि सल्फाइड और कॉपर की मिलती है जिसका यूज क्या बनाने में किया जाता है, इलेक्ट्रिक वायर में। नेम द मेटल एम, तो एम मेरे ख्याल से होगा कॉपर होना चाहिए। Which process will be suitable for the concentration of the ore M2S? M2S के कंसंट्रेशन के लिए कौन सी प्रोसेस इस्तेमाल होना चाहिए, इसका आंसर देखेंगे। With the help of the level diagram explain the process of the electrolytic refining of metal. Oh my god, यहाँ पे इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग कह दिए। अब electrolytic refining of the metal with the help of level diagram explain the process of electrolytic. Okay okay okay, देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, इन दोनों के कंटेक्स्ट में नहीं बोला गया थी, आप ये नहीं सोचने लग जाओ कि इन दोनों से रिलेटेड है, ये अलग ही दिया गया ये क्वेश्चन। ओके ए बी सी, तो ये जो है ये मेरे को लग रहा है कि इससे अलग है, क्योंकि भाई कॉपर की इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग तो हो नहीं सकती है ना, कॉपर तो मतलब लेस रिएक्टिविटी वाला है, तो उसकी इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग तो हो नहीं सकती। तो मतलब जो सी वाला पार्ट है वो ऊपर के दो क्वेश्चन से इंडिपेंडेंट है। चलिए खैर देखते हैं, हाँ बिल्कुल सही है, आंसर है कॉपर। इसको इनरिच कैसे किया जाता है, इसको इनरिच करते हैं by the process froth flotation process, ये फ्रोथ फ्लोटेशन होती है। अब बात करते हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग की, तो आपको पता है एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है। इम्प्योर में एनोड को लगा देते हैं, प्योर में कैथोड को लगा देते हैं, देखिए ठीक ना। और जिस मैटर को आपको साफ करना होता है, जिसको आपको क्लीन करना होता है, जिसको मतलब आपको प्योरीफाई करना होता है, उसी का सॉल्ट सोल्यूशन यहाँ पर ले लिया जाता है। ये देखिए तो क्या होता है, Impure metal is taken anode where the where pure metal is taken as the cathode. Soluble salt of the metal is taken as electrolyte. Yes, soluble soluble salt of the metal is taken as electrolyte. जैसे यहाँ पर आपके पास में कॉपर है तो आप किसका सॉल्ट लेंगे? CuSO4 aqueous solution यहाँ पर आप यूज करेंगे हैं। When electric current is passed, impure metal changes into the ion which gain electrons at cathode. मतलब यहाँ से जब जो है अगर आप इसको यदि आप जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो यहाँ जो इम्प्योर है, इम्प्योर का आयन जाएगा किसके अंदर? इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, और इलेक्ट्रोलाइट के अंदर आयन का किसके किसके ऊपर चला जाएगा? इसके ऊपर जाएगा कैथोड के ऊपर, क्योंकि आयन जो बनेगा वो पॉजिटिव होगा और कैथोड क्या निगेटिव है। तो इस तरीके से when electricity is pass the impure metal change into the ion which gain electrodes electrons at cathode and change into the pure metal. Impurities are left behind the anode mud, behind as anode mud, और ये आपका एनोड मड बच जाएगा। चलिए, सो, क्या क्या रिएक्शन होती है एट एनोड? देखो एनोड में क्या होता है, मेटल जो होता है अपना पॉजिटिव आयन बना देता है और इलेक्ट्रॉन्स छोड़ देते हैं। अगर मेटल एन पॉजिटिव आयन बनाएगा तो कितने इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा? एन इलेक्ट्रॉन। अब कैथोड में क्या होता है, जो मेटल गया है आपका N positive, okay, M plus N, N plus N positive लेकर के गया है, वो कैथोड में जाके एन इलेक्ट्रॉन गेन करता है और क्या बना देता है? एम, किस फॉर्म में? सॉलिड फॉर्म में। तो ये रिएक्शन थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, इसको याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस आपके एग्जाम में जो बुक में कॉपर वाली रिएक्शन दी गई है वो उसको याद कर लो, क्योंकि ये थोड़ा सा आपके हाई लेवल में मे भी कुछ लोगों को समझ में ना आए। चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट करते हैं, अगला question number 29। List three event occur during the process of photosynthesis, write the two function of the stomata. चलिए तो दो फंक्शन स्टोमेटा के बताने हैं और फोटोसिंथेसिस के दौरान क्या-क्या होता है। The three event during the photosynthesis ये आपको लिखना है। तो क्वेश्चन नंबर 29 यहाँ से यहाँ तक है जो मैं आपको मार्क कर रहा हूँ, इसको प्लीज़ आप लोग एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन भी बायो का ही सेकेंड पार्ट है। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, the breathing the breathing cycle is, uh, is rhythmic whereas exchange of gases is continuous process, justify this statement. पहला पार्ट है। How many molecule of ATP are produced in oxidation of glucose under the anaerobic condition. तो ये दो क्वेश्चन दिए गए हैं, मैं वीडियो पॉज कर रहा हूं, आप लोग इसको फिर से एक बार पढ़ लीजिए, देख लीजिए कैसा इसका सोल्यूशन लिखा हुआ है, प्रॉपरली इसका सोल्यूशन तैयार कर लीजिए। ये देखिए आपका जो पहला पार्ट है, ओके, जो पहले पार्ट का ऑब्जेक्ट ब्रीथिंग साइकिल से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो इसका सोल्यूशन इतना दिया गया है, ओके, और सेकेंड पार्ट का भी आंसर दिया गया है। तो इसको वीडियो पॉज करके आप लोग एक बार पढ़ लीजिए अच्छे से। ओके, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 30 स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है, observe the following incomplete ray diagram for an object where the object A B A dash B dash is formed by the convex lens. तो देखो भाई यहाँ पे कॉन्वेक्स लेंस के द्वारा इमेज बन रही है। अब देखिए आप ये समझिए कि ये इमेज कहाँ पर रखी होगी। देखिए फोकस ये टू एफ है और ये टू एफ के इधर बन रही है, मतलब अगर टू एफ पर रहती तो टू एफ़ पर बनती, मतलब ये पक्का कहाँ होगी, टू एफ़ के पीछे होगी। कहाँ पर होगी, टू एफ़ के पीछे होगी, ठीक ना। चलिए, based on the above information fill in the blanks, the position of the object A B would have been, मतलब जो ऑब्जेक्ट ए बी है, ए बी की पोजीशन कहाँ होगी, तो आंसर देख लेते हैं इसका। देखिए ए बी, ए बी कहाँ होगी, बियॉन्ड टू एफ वन, मतलब जो ए बी होगा ये टू एफ वन है यहाँ से यहाँ तक का, इसके भी पीछे होगा, है ना, तो बियॉन्ड क्या होगा, two F one. Second, size of the object would have been then the size of the image, तो कह रहा अब देखो ये पीछे है, तो पीछे तो इसका इमेज क्या बनेगा, इसमें से स्मॉलर बनेगा, क्योंकि ये रूल होता है कि अगर टू एफ के आप पीछे हो तो आपकी जो इमेज बनेगी वो स्मॉलर बनेगी, तो क्या हो जाएगा, इस, the size of the object, तो ऑब्जेक्ट तो बड़ा होगा मगर इमेज क्या होगी, स्मॉलर होगी। तो यहाँ पर किसके बारे में बात की गई है, ऑब्जेक्ट के बारे में, तो ऑब्जेक्ट तो बड़ा होगा ना, इसमें इमेज स्मॉलर होगी। तो कह रहा ऑब्जेक्ट की साइज बताओ, तो sir size of the object would be bigger होगी या है ना लार्जर होगी, क्योंकि अभी इमेज स्मॉलर है तो ऑब्जेक्ट तो लार्जर होगा। समझिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला question, refractive index of the water and glass are four by three and three by two respectively. At ray travelling in the water incident on the water glass interface in 45 degree, what will be the angle of refraction of light ray. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सीधा सीधा स्नेल्स लॉ का क्वेश्चन है। आप देखिए लाइट आ कहाँ से रही है, वाटर से, और जा कहाँ से रही है, ग्लास में। तो water mu glass equal to होता है sine I upon sine R. Snell का रूल जो होता है वाटर म्यू ग्लास, मतलब वाटर से लेके glass equal to sine I upon sine R. अब इसको मैं ब्रेक कर देता हूं, देखो तो क्या बनेगा, वाटर म्यू ग्लास क्या बन जाएगा, mu glass upon mu water equal to sine I. अब देखो क्या इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट करती है किसमें, 45 से। साइन आई कितना बन जाएगा, sine 45 upon sine R. ये आपको फाइंड करना है। म्यू ग्लास की वैल्यू कितनी दी गई है, four by three, okay, divide by mu water कितना गया, three by two, equal to sine I sine 45 divide by कितना, साइन are. चलिए इसको सॉल्व कर देता हूं मैं अच्छे से। तो देखिए फोर बाई थ्री, टू पलटी मार के ऊपर और थ्री कहाँ जाएगा, नीचे हो जाएगा, okay, equal to four by three upon two by three है कि three by two, three by two, okay सही है, बिल्कुल सही चल रहे हैं। Four by three into two by three, two ऊपर चला गया, equal to sine forty five one upon root two into कितना हो जाएगा, अपॉन में sine R, one upon root two और अपॉन में कितना हो गया साइन are. चलिए इसको सॉल्व कर देता हूँ, कैसे सॉल्व होगा देखो, थ्री थ्री ज़ा कितना हो गया नाइन, ये साइन are की वैल्यू पूछी गई कि आर की वैल्यू पूछी गई है, ओके चलिए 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 चलिए, काफ़ी सारी मेहनत करवाई गई है मगर अपन को उतना कुछ डरना नहीं इस क्वेश्चन से। देखो आराम से मैं बता रहा हूँ कैसे करेंगे। देखो four by four into two कितना हो गया एट, एट अपॉन कितना हो गया nine equal to one upon root two sine R. तो साइन आर इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, साइन आर इक्वल्स टू हो जाएगा nine by eight root two. तो मेरे हिसाब से sine R equal to nine by eight root two आएगा। चेक कर लेते हैं, देखिए आ, बिल्कुल सही आ रहा है, sine R equal to nine by eight root two. यदि इसको अभी आप सॉल्व करेंगे तो साइन are को ऊपर ले जाइए, साइन आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ से इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ तो आप लोगों को समझ में आएगा। Nine by eight equal to, nine by eight equal to one upon root two sine R. Okay, so यहाँ से साइन आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, sine R equal to eight. Okay, sine R इधर आ जाएगा और यहाँ पे eight upon nine root two. तो मैंने कहीं गड़बड़ी करी है शायद। सो आंसर इसका कितना आ रहा है, sine R equal to eight upon nine root two. तो साइन आर इक्वल टू इतना आ जाएगा, R equal to thirty eight point nine. देखिए ऐसा क्वेश्चन आपको नहीं आएगा, आर की फिक्स वैल्यू आएगी। अब आप कहेंगे सर हम कैसे निकालेंगे ये वैल्यू, तो पक्का हेल्प दी गई होगी क्वेश्चन में। ये देखिए आपको साइन आर की वैल्यू इतनी आ रही है, मतलब आपको जो आंसर लिखना है वो कितना निकला, थर्टी एट पॉइंट नाइन। बच्चों इसको एक दो बार करिए, मैंने कहीं ना कहीं मिस्टेक कर दी है, मेरा आ रहा nine by a root two और इनका आ रहा है eight by nine root two. तो कहीं ना कहीं मैंने मिस्टेक करी है। क्या मिस्टेक करी है देखिए, फोर टू ज़ा एट और यहाँ पे एट आ जाएगा, नाइन इधर पे आर आ जाएगा eight root two R, sine I by sine R that is equal to eight root two eight, sine R equal to nine by eight root two. चलिए फिर से एक बार मैं कर लेता हूँ इस क्वेश्चन को, कहीं ना कहीं मिस्टेक हो रही है, यहीं पर करता हूँ। देखिए क्या हो रहा है क्वेश्चन में। तो हमारे पास जो रेज हैं वो कहाँ से कहाँ जा रही हैं, हमारे पास जा रही हैं वाटर से ग्लास में कि ग्लास से वाटर में। एक मिनट, मैंने कहाँ से भेजी है, मैंने वाटर से ग्लास में भेजी है। ओके, वाटर से ग्लास में भेजी है। The refractive index of the water, a light ray incident water, हाँ वाटर से जा रही है भाई, मतलब नीचे आएगा वाटर का टर्म और ऊपर आएगा ग्लास का। हाँ मेरा तो सही है, और इन लोगों ने ऊपर ग्लास ले लिया है और नीचे वाटर ले लिया, मतलब इनकी जो रेज है नीचे वाटर, तो मैंने भी तो नीचे वाटर ही लिया, बिल्कुल सही लिया मैंने। ओके, तो देखिए मैंने क्या लिया है, म्यू वाटर अपॉन नीचे और mu glass that equal to sine I upon sine R. तो sine forty five one by root two और साइन आर यहाँ पे आ जाएगा। एक बार फिर से मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ कि कहीं मिस्टेक हो रही पता चल जाए। चलिए इसको मिटा दूँ मैं, यहाँ पे थोड़ी सी जगह बन जाएगी। तो म्यू जी अपॉन इतना, ठीक है ना। तो म्यू जी ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको कितना दिया गया देखिए, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको दिया गया है, refractive index of water and glass, glass का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको दिया गया है कितना, थ्री बाई टू। ओहो ये गलती हो गई है, देखिए मुझसे, मैंने ग्लास के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की जगह मैंने वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रख दिया, जबकि ग्लास का हमको दिया गया थ्री बाई टू, बिल्कुल सही। तो three by two divided by water का refractive index four by three. हाँ हाँ सोल्यूशन में बिल्कुल सही किया हुआ है, मैंने गलती कर दी थी। तो वन अपॉन रूट टू और कितना हो गया साइन आर, ठीक है। ऊपर चले जाइए, देखिए थ्री ऊपर चला जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन और यहाँ पे कितना आ जाएगा eight equal to one upon root two साइन आर, तो साइन आर को ऊपर ले जाइए तो साइन आर सबसे ऊपर आ गया, यहाँ पे एट ऊपर आ जाएगा, eight upon nine root two, बस यही है आंसर आपका eight upon nine root two. अब इसके बाद आपको कुछ नहीं सॉल्व करना है। देखिए आपको जो वैल्यू यहाँ पर दी गई है ना 38.9, यही आएगा। अब ये आएगा कैसे, आप इलेवेंथ क्लास में सीखना, तो R equal to thirty eight point nine degree, बस दैट्स इट, इतना छोड़ के आपको आ जाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर 31, ये इतना सारा मैंने यहाँ पर लिख दिया इसको एक मिनट का, मुझे एक मिनट नहीं, मुझे आप 10 सेकंड दीजिए, मैं इसको मिटा देता हूँ पहले इसको, जिससे कि कुछ समझ में तो आए हम लोग को। चलिए चलिए दोस्तों, तो इतना काफ़ी है, है ना, इतने में सफाई हो चुकी है। भारत स्वच्छ अभियान का हम सपोर्ट करते हुए यहाँ पर। चलिए अब करते हैं क्वेश्चन। देखिए क्या कह रहा है, an electric network of resistor shown below. अब बैटरी लगी है कितनी, 12 वोल्ट की लगी है। कह रहा है इफेक्टिव रेजिस्टेंस बताना है, तो देखिए कैसे बनाएंगे, 6 और 3 का कितना निकलेगा, 6 और 3 का हमारा निकलेगा टोटल 3, और 3 और 2 कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा 5। Current flowing through resistance 6 ohm, तो आपको बताना है कि 6 ओम से कितनी करंट जा रही है। तो सबसे पहले देख लें अपन, आ, लो भाई गलती हो गई, 5 आ गया, चा, 4 आना था ना, तो यहाँ पे 6 और 3 का, ओके गलती हो गई हम लोगों से। देखिए यहाँ पे मैंने जल्दबाजी कर दी है, तो 2 ओम और मैंने इसका 3 समझ लिया था तो 5 आएगा, जबकि इसका 3 नहीं होगा। देखिए किस कैसे निकलेगा, one upon R equal to one upon six plus one upon three. देख रहे हैं गलती में कितनी बड़ी गलती हो गई अपन से, जल्दबाजी में केवल, है ना, तो इतना जल्दबाजी नहीं करना एग्जाम में भी। One upon R equal to देखिए एलसीएम कितना आएगा, 6 आएगा, और यहाँ पर आ जाएगा कितना 1, और यहाँ पर आएगा 2, तो, तो यहाँ पर हमारे पास कितना आ चुका है, ये 6 हो गया है, वन अपॉन थ्री और वन अपॉन सिक्स का एलसीएम कितना होता है, 6 ही हो जाएगा एलसीएम, ठीक है। और यहाँ पे आ गया 3 और यहाँ पे आ गया कितना, 6 आ गया है, ठीक ना। तो R is equal to two ohm हो गया, तो ठीक है अपन ने टू ही ओम, तो, तो थ्री टू प्लस टू, हाँ ओहो हो देखो तो, तो कितना हो गया ये वन अपॉन टू हो गया। सो आर इक्वल टू कितना हो गया, 2 ओम हो गया। तो ये कितने का है टोटल पैकेट, 2 का है, ये भी 2 का है, तो टोटल 2 प्लस 2 सीरीज में है ना, तो 2 प्लस दो इक्वल टू चार ओम। तो पहला पार्ट बिल्कुल सही है, 4 ओम का रेजिस्टेंस निकलेगा, ये मेथड देख लीजिएगा। अब देखिए करना क्या आपको, अगले पार्ट में जो है आपको वो टोटल आपको निकालनी है कि करंट कितनी जा रही है, कितने ओम वाले से, आई थिंक 6 ओम वाले से उन लोगों ने कुछ पूछा हुआ है, ठीक है ना, 6 ओम वाले से पूछा हुआ है कि करंट कितनी जाएगी। चलिए इसको निकालते हैं हम लोग। ओके, तो देखिए पहला पार्ट जो था कि उसमें क्या था, यहाँ पे पहले पार्ट में ये था कि हमें टोटल रेजिस्टेंस फाइंड करना था, हमने 4 ओम फाइंड कर लिया है। अब देखिए जो इसका दूसरा पार्ट कह रहा है वो किसको फाइंड करिए। देखिए दूसरा पार्ट कह रहा है current flowing through the resistor 6 ohm. तो सबसे पहले मैं टोटल करंट निकालता हूँ कि टोटल करंट कितनी जाएगी। देखिए 12 वोल्ट की बैटरी है और आपका टोटल रेजिस्टेंस आया है फोर, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी कि टोटल यहाँ से थ्री एम्पियर की करंट फ्लो होगी। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ से थ्री एम्पियर की करंट फ्लो होगी, छः और तीन के रेजिस्टेंस है, है ना। आपको निकालना करंट किससे है कि सिक्स ओम से कितनी करंट आपके पास में जा रही है। तो देखिए कैसे हमको करना पड़ेगा, सिक्स एंड थ्री का रेजिस्टेंस है, तो देखिए टोटल एम्पियर करंट कितनी है, थ्री एम्पियर की, और एक यहाँ पे सिक्स लगा हुआ है और इसके पैरेलल में कितने का ओम लगा हुआ है, थ्री का ओम लगा हुआ है, है ना। सिक्स और थ्री रेजिस्टेंस लगा हुआ है पैरेलल में, ये पहले भी कुछ लगा हुआ है, इससे हमारा लेना देना नहीं, पहले टू एम्पियर है तो टू एम्पियर तो सीरीज में पड़ रहा है, मतलब थ्री एम्पियर की करंट जा रही है, करंट का बंटवारा इसमें होगा, मतलब करंट इसमें बटेगी। अब निकालना हमको सिक्स वाले से करंट कितनी जाएगी, शायद यही क्वेश्चन है, हाँ सिक्स ओम से करंट कितनी जाएगी। तो देखो कैसे निकालते हैं, करंट इसको कैसे निकालते हैं। तो थ्री ओम है, सबसे पहले आप देखो इसका टोटल रेजिस्टेंस कितना निकला था, इसका टोटल रेजिस्टेंस निकला था टू, ओके। तो टोटल रेजिस्टेंस आपका कितना निकला था, यहाँ पे टू निकला था। तो टोटल रेजिस्टेंस इस बॉक्स का कितना निकला था, टू ओम निकला था, याद है आप लोग को ना। टोटल रेजिस्टेंस इसका कितना निकला था, टू ओम। तो इसमें जो वोल्टेज आएगा टोटल इस बॉक्स में कितना आएगा, वोल्टेज V equal to होता है I R या V equal to R I. तो V equal to R I के तरीके से यदि मैं करूंगा तो V equal to R कितना है, टू है। करंट कितनी है इसके अंदर देखो थ्री एम्पियर जा रही है, ओके। तो मतलब वोल्टेज इसको कितना मिल गया, सिक्स वोल्ट मिल गया, ओके। तो थ्री एम्पियर की करंट और टू ओम से जा रही है, मतलब सिक्स वोल्ट। मतलब ये जो बॉक्स लगा हुआ है छः और ये तीन, इसमें टोटल वो वोल्टेज है वो कितना मिल रहा है, सिक्स वोल्ट का। मतलब इस वाले रेजिस्टेंस को भी कितना मिलेगा, सिक्स वोल्ट, और थ्री ओम वाले को भी कितना मिलेगा, सिक्स वोल्ट। तो यहाँ पे थ्री ओम लगा हुआ है और यहाँ पे सिक्स ओम लगा हुआ है, ओके। अब चलिए हमको करंट किससे निकालनी है, इस वाले से निकालनी है। तो फॉर्मूला का था I equal to V upon R. तो वोल्टेज कितना मिल रहा है ऊपर वाले को, सिक्स वोल्ट का वोल्टेज मिल रहा है। करंट और सॉरी रेजिस्टेंस कितना है, सिक्स ओम है, तो कैंसिल हो गया, तो आंसर वन वोल्ट अपॉन एम्पियर कितना, वोल्ट अपॉन रेजिस्टेंस कितना होता है, एम्पियर। तो आंसर होना चाहिए इसका वन एम्पियर। चलिए चेक करता हूँ मैं आंसर में कि आंसर वन एम्पियर है कि नहीं है। बिल्कुल सही, देख लीजिए आंसर कितना होगा, वन एम्पियर होगा। तो आप मेरे तरीके से कर सकते हैं, वो बेस्ट है। मैंने आंसर देखा भी नहीं क्या लिखा हुआ है, मैंने सोल्यूशन कर दिया है, आप लोग उससे कर लीजिएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ऑप्टिक्स का है, question number thirty two. A six tall, six centimeter tall object is placed perpendicular to the principal axis of a concave mirror. Concave mirror focal length thirty दी गई है भाई, कॉनकेव की फोकल लेंथ कितनी होती है निगेटिव में, तो माइनस थर्टी ले लीजिएगा। सिक्स सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट है, मतलब एच इक्वल टू कितना है, सिक्स है। The distance of the object from the mirror is 45, मतलब u equal to कितना दिया गया, माइनस का 45। The use mirror formula to determine the position and nature of the size of the image formed, मतलब आपको v निकालना है, नेचर निकालना है आपको, okay. Also draw the label diagram to show the image formation in this case, ठीक है ना, आपको और साथ ही साथ में दिखाना है लेबल इसका डायग्राम। देखिए फोकस थर्टी पे है और ऑब्जेक्ट कितना रखा है, माइनस फोर्टी फाइव पे। तो चलिए फॉर्मूला लगेगा one upon F equal to one upon V plus one upon U वाला। तो ये देखिए फॉर्मूला लगा करके मिरर फॉर्मूला का आपने v निकाल लिया, v equal to कितना आ गया, माइनस नाइन्टी, मतलब ऑब्जेक्ट आपका थर्टी भी रखा हुआ है और इमेज बन रही है माइनस नाइन्टी, मतलब इमेज कैसी बनेगी आपकी, बड़ी बनेगी, ओके, इमेज आपकी बड़ी बनेगी, पोजीशन ऑफ द इमेज कितनी आ गई है, माइनस नाइन्टी बनी हुई है, और आपके पास में magnification equal to height of the image upon height of the object that is equal to minus ninety upon minus forty five, और एक माइनस ये लगा हुआ है तो कितना आ गया, माइनस टू। ओके, अब मैग्निफिकेशन इक्वल टू कितना होता है अपने पास में, माइनस टू आ चुका है, that is equal to height of the image upon the height of the object. तो हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट आपके पास में कितनी दी गई है, छः, तो आपके पास में हाइट ऑफ द इमेज कितनी ली गई है, सिक्स इंटू टू मतलब माइनस का ट्वेल्व, माइनस का ट्वेल्व मतलब कितनी बन रही है, उल्टी बन रही है, मतलब इन्वर्टेड पोजीशन में बन रही है, और इन्वर्टेड इमेज हमेशा कैसा बनेगा, रियल बनेगा on the same side of object, क्योंकि जितने भी रियल इमेज आपके बनते हैं कॉनकेव मिरर में वो सबके सब कहाँ बनते हैं, same side of the object बना करते हैं। तो ये इस तरीके से ये पूरा का पूरा जो सोल्यूशन है इसको आप रीड कर लीजिए अपनी भाषा में, थोड़ा सरल लगेगा आपको ये। बाकी मैंने ऊपर ऊपर से बता दिया कि इस क्वेश्चन को कैसे करना है। चलिए ये इसका डायग्राम बना हुआ है, देखिए 45 पर इसका, अ, 45 सेंटीमीटर में इसका क्या रखा हुआ है यहाँ पे, एक मिनट देखने दीजिए, 45 सेंटीमीटर इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर दिया, दिया हुआ है ना यहाँ पे शायद, नहीं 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 वेट करिए, 45 सेंटीमीटर क्या थी अपने पास में, हाँ 45 सेंटीमीटर, सॉरी माफ़ कीजिएगा, 45 सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, तो इसको सॉल्व करके हमारे पास v इक्वल टू 90 आ गया था, बिल्कुल सही। तो 45 पे अपने पास में क्या रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है, और 90 पर इसकी क्या बन रही है, इमेज बन रही है, ठीक ना, यस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, an object of 6 centimetre in size, देखो ऑब्जेक्ट की साइज दी गई है, मतलब फिर से एच इक्वल टू कितना दिया, 6 centimetre, place at a 50 centimetre in from front of convex lens. तो कॉन्वेक्स के लेंस के सामने 50 सेंटीमीटर की दूरी पर, मतलब u इक्वल टू कितना हो गया, माइनस फिफ्टी। फोकल लेंथ कितनी दी गई इसकी, 30 दी गई है, मतलब f इक्वल टू कितनी है, प्लस का 30। At what distance the from the lens should a screen be placed, मतलब आपको कह रहा है कितनी दूर पर स्क्रीन प्लेस की जा सके कि इमेज आपकी ब्राइट बने, शार्प बने। Find the nature and size of the image, also draw the label diagram. बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपका, एनसीईआरटी लेवल का क्वेश्चन है। देखिए कैसे करते हैं। तो सब कुछ दिया गया है, यू आपको दिया गया है, आपको एफ दिया गया, आपको वी निकालना है। सॉल्व कर लीजिए, वी की वैल्यू कितनी आ गई, 75 आई है, मतलब किस तरह बनेगा, राइट साइड में बनेगा, और राइट साइड में बनेगा मतलब कैसी इमेज बनेगी, रियल बनेगी और इन्वर्टेड बनेगी, ठीक है ना। मैग्निफिकेशन निकाल लीजिए, m equal to I upon O equal to V upon U, तो वी की वैल्यू 75 है और इसके में, अ, यू की वैल्यू कितनी, माइनस फिफ्टी, तो आंसर आ गया कितना, माइनस वन पॉइंट फाइव। और इस तरीके से आप यूज़ कर लीजिए, M O equal to height of image upon height of object. Okay, तो एम कितना आ चुका है अपने पास में, minus one point five equal to height of the image निकालनी है, और हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट आपको कितनी दी गई है, 6 दी गई है, तो आपके पास हाइट ऑफ द इमेज कितना आ गया, माइनस का 9 सेंटीमीटर, मतलब कि जो आपका ऑब्जेक्ट बनेगा वो कैसा बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा। ओके, इन्वर्टेड बनेगा। चलिए, तो इस तरीके से ये आपका पूरा हो गया क्वेश्चन, ठीक है ना। ये इसका रे डायग्राम बना हुआ है, ये इसका रे डायग्राम भी आप बना लीजिए। आई होप आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 33, draw a neat and clean neat diagram for the human brain, label the following part mid brain and pituitary. ये ड्रॉ करते हुए देखिए, ये पहला आपका मिड ब्रेन कहाँ पे रहे, ये मिड ब्रेन है, ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है ना, ये मैं ब्लू कलर से कर दिया है, इसको मिड ब्रेन बोलते हैं। और ये जो ग्लैंड होती है इसको पिचुरी ग्लैंड बोले करते हैं, ठीक ना। ये जो ग्लैंड है अंदर ग्रीन, इस कलर की ये ग्लैंड जो हुआ करती है इसको पिट्यूटरी ग्लैंड बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 डन। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 34, 35, 36 यानी कि लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है। चलिए देखिए, on drop a small piece of sodium in test tube containing carbon, carbon compound X with formula C two H six O, मतलब ये पक्का क्या है, ये अपने पास एल्कोहल है, C two H five O H है। Effervescence is observed with a gas. देखो भाई क्या गिरा रहे हो, सोडियम का, मतलब सोडियम एथॉक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। On bringing a burning splinter on mouth of test tube pop sound निकलता है, एक्स और वाई फाइंड करो, chemical formula of the reaction and write the name of the structure, structure of the product formed when you heat X with concentrate sulphuric acid. मतलब आपको दूसरी रिएक्शन लिखनी है जब आप कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ 443 केल्विन पे गर्म करते हो, आपको याद होगा, तब क्या बनती है आपकी इथीन बनती है। तो सारी रिएक्शन आपको याद होगी अगर आपने तैयारी अच्छे से करी है। ये देखिए क्या क्या होता है। सबसे पहले अगर मेरे पास आपने एथेनॉल ले रखा है, सबसे पहले एथेनॉल का नाम पूछा है तो एथेनॉल बता दो, C two H five O H. यदि गर्म करोगे सोडियम के साथ तो सोडियम एथॉक्साइड बनेगा, हाइड्रोजन गैस निकलेगी। Why is the hydrogen gas which burns with a pop sound. Ethene बनेगा अगर आप इसको हीट करोगे concentrate H two S O four के साथ। ये देख लीजिए, अगर आपने इसको गर्म कर दिया एथेनॉल को तो इथीन बन गया है और वाटर अलग हो गया है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Define the term isomer, good question, आना चाहिए question. The two compound have the same molecular formula C three H six O. तो कल मैंने बताया था, देखिए C three H six O ये क्या होता है, ये होता है C H three C double bond O and C H three. देख लीजिए C three H six O बन गया है और दूसरा C H three C H two और सी एच ओ। ये देखिए ये क्या बन गया, ये बन गया है प्रोपेनल और ये क्या बन गया प्रोपानोन। तो दो फॉर्मूले बन चुके हैं, ये इसके स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हैं। How would you bring about the following conversion, ethanol to ethene. देखिए ऊपर ही लिखा हुआ है, जो क्वेश्चन ऊपर है वही क्वेश्चन नीचे दे दिया इस एक महान क्वेश्चन बनाने वाले ने। मतलब जो ऊपर जो क्वेश्चन था एथेनॉल को गर्म करके इथीन बना दिया था H two S O four को, और दूसरा है propanol to propanoic acid. Okay, तो प्रोपेनॉल एल्कोहल को एसिड में बनाने के लिए क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन करते हैं। क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन। तो आइए इस पूरे क्वेश्चन को देख लेते हैं आराम से अपन। पहला क्वेश्चन है आइसोमर के बारे में। तो the compound which have the same molecular formula but different structural formula are called isomer. तो ये कंपाउंड आइसोमर हुआ करते हैं। अब देखिए जो आइसोमर है, एक तो है प्रोपानोन और दूसरा है प्रोपेनल। आप गिनती कर लीजिए, बिल्कुल के बिल्कुल सेम है। और ये आइसोमर में केवल फंक्शनल ग्रुप बदल गया है, तो इन आइसोमर्स को हम बोलते हैं क्या, फंक्शनल आइसोमर्स। इनको हम बोलते हैं फंक्शनल आइसोमर्स। ये एथेनॉल है और ये अपने पास में क्या है, इथीन है। गर्म कर दिया आपने, इथीन बन गया है। और मैंने बताया था कि अगर आप प्रोपेनॉल को प्रोपेनोइक एसिड में बदलना चाहते हैं तो आपको क्या चाहिए, आपको दो ऑक्सीजन चाहिए। तो आप क्या करा दीजिए, आप K M N O four K O H की प्रेजेंस में आप इसको गर्म कर दीजिए, इसका आप ऑक्सीडेशन करा देंगे तो आपके पास में क्या बन जाएगा, आपके पास में प्रोपोनिक एसिड बन जाएगा। याद रखिएगा कि एल्कोहल का एल्कोहल का अगर आप ऑक्सीडेशन कराते हैं तो क्या बन जाता है आपके पास में, तब आपके पास में बन जाता है एसिड। क्या बन जाता है, एसिड। तो यही रिएक्शन यहाँ पर लगा दी गई है। चलिए ठीक है ना, एक बार अच्छे से इन रिएक्शंस को लिख लिख करके याद कर लीजिए। थोड़ी सी लिखनी तो पड़ेगी, देखो रिएक्शन के सामने किसी का कोई बस नहीं चलता है, थोड़ी सी आपको यहाँ पे याद करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, question number 35, what is placenta, write the two function of it, explain any three method of contraception. तो बढ़िया क्वेश्चन आया, देखिए प्लेसेंटा क्या होता है और मेथड ऑफ कंसंट्रेप्शन। तो ये सामने आपके मैंने पूरी की पूरी विंडो रख दी है, इसमें आपको मेथड ऑफ कंसंट्रेप्शन भी दिए हुए हैं, प्लेसेंटा क्या होता है इसका भी यूज़ क्या हुआ है, जल्दी से इसको पढ़ लीजिए और नोट कर लीजिए। ये बायो का है तो मैं आपको टाइम दे सकता हूँ 2-3 मिनट का, प्लीज़। तो ये ऊपर देखिए जो कंट्रासेप्शन की मैकेनिकल मेथड लिखी हुई है, है ना, मैकेनिकल मेथड लिखी हुई है कंट्रासेप्शन की, जिसमें लिखा है it include the use of the condoms which are the rubber and plastic sheet put on the penis before the coital activity, use of the diaphragm, uh, cervical caps fitted in the vagina to female, check the entry of the sperm, uh, to check the entry of the sperm into the uterus and also help the avoiding conception. ठीक है ना। ये use of the IUCD that is intra uterine contraceptive devices like copper T loops and fitted in the uterus help to prevent fertilization and implantation of the embryo. They can cause side effect due to the irritation and और इन्फेक्शन ऑफ द यूट्रस। तो ये इनके साइड इफेक्ट हैं। देन इसके बाद केमिकल कुछ मेथड्स हैं और इसके बाद सर्जिकल मेथड दिए हुए हैं, ये काफ़ी बड़े हैं। केमिकल मेथड देख लीजिए आप लोग क्या क्या होते हैं। Chemical method, it consist of using some chemical which are spermicide, spermicidal. They may be in form of the tablet, jellies, paste and creams introduced in the vagina before the coital activity. Another chemical method is use of the oral contraceptive OC pills which inhabit, uh, which inhibit the secretion of the FSH fossil stimulating hormones and LS, LH luteinizing hormone for the, uh, anterior lobe of the pituitary gland, thus inhibiting the ovulation of the ovary. These contraceptive therefore change the hormonal balance so egg cell not release, inhibit ovulation and hence prevent fertilization. ठीक है ना। इसके बाद सर्जिकल मेथड है tubectomy. Tubectomy involves the cutting of the fallopian tube in the female and vasectomy involves cutting of the vas deferens in each side of the males. Surgical removals of the ovaries can or can, is known as ovariectomy and removal of the testis is known as the cast, castration. Another surgical method of the, uh, is MTP, medical termination of pregnancy or abortion. Other method of the t-, tubal ligation in which fallopian tubes are blocked by an instrument called laparoscope. बिल्कुल सही। चलिए तो ये इसका आंसर हो चुका है इसके पहले पार्ट का। ओके, ठीक है, कॉन्ट्रासेप्शन। उसके बाद में देखिए क्या है, और वाला क्वेश्चन है जो मेंडल से रिलेटेड है। Why did Mendel choose green pea for his experiment, write two reason and write three law of inheritance. तो अब इसमें आपको तीन लॉ भी निकले हैं। तो ये देखिए आपके पास में सबसे पहले रीजन लिखा गया है मेंडल के पी प्लांट के लेने का, और इसके बाद में plant has a short life cycle, ये चार रीजन दिए गए हैं। देन इसके बाद में इनहेरिटेंस के तीन लॉ जो होते हैं, पहला होता है law of dominance, law of segregation and law of independent assortment. ये आप प्लीज़ पढ़ लीजिए इसको, वेट करता हूं मैं आप लोग का पढ़ने के लिए, इसको पॉज करके आप लोग इसको पढ़ लीजिए प्लीज़। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 क्या कह रहा है, explain why two magnetic lines do not intersect each other. पहला क्वेश्चन है, state the rule to determine the direction of the magnetic field produce around a current carrying straight conductor, draw a sketch of the pattern of field lines due to the current flowing through a straight conductor. Third question है, explain on what factor does the magnetic field produced by a straight carrying straight carrying current carrying conductor depend. तो ये तीन क्वेश्चन आपके सामने दिए गए हैं। कह रहा है कि किस फैक्टर पे मैग्नेटिक फील्ड, लास्ट वाला जो है, किस फैक्टर पे magnetic field straight current current carrying conductor के अराउंड जो डेवलप होता है वो डिपेंड करता है। आइए करते हैं इनके क्वेश्चन। पहला question, magnetic field lines can never intersect each other because Uh, because if they intersect at a point, magnetic field at that point will have two direction, which is not possible. If we put a magnetic field needle at a such point, it will uh, it will point in two direction, that is impossible. सही बात है, अगर दो लाइंस एक दूसरे को कैंसिल करेगी तो दो डायरेक्शन होगी, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। बात की गई थी कि किस डायरेक्शन से आपको मैग्नेटिक, किस किस रूल से आपको मैग्नेटिक फील्ड का पता चलता है। State the rule for determining the direction of the magnetic field. तो करेक्ट आंसर है इमेजिन, आंसर है राइट हैंड थंब रूल। ये क्या है, इसको एक्सप्लेन करता हूँ। Imagine that you are holding a current carrying straight conductor in the right hand and the thumb is stretched along the direction of the current, then your finger will wrap around the conductor and the direction of magnetic field lines in the direction of the magnetic field lines of the magnetic field. बिल्कुल सही बात है, मतलब आप अगर कंडक्टर से अंगूठे की डायरेक्शन में एक कंडक्टर को पकड़ते हैं तो जिस डायरेक्शन में आपकी उंगलियां रैप होंगी उसी डायरेक्शन में आपका मैग्नेटिक फील्ड जो हो रहा कन्वे हो रहा होगा। ओके, तो ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे इस डायरेक्शन में जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस होता है करंट कैरिंग कंडक्टर से वो किस चीज़ पर डिपेंड करता है। First, the strength of the magnetic field is directly proportional to the current flowing through it. मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो करंट के प्रोपोर्शनल होता है, जितनी ज़्यादा करंट होगी उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा। Second, distance from the conductor, the strength of the magnetic field is inversely proportional to distance from the conductor. मतलब आप कंडक्टर से जितनी दूरी पर जाएंगे, जितनी ज़्यादा डिस्टेंस होगी मैग्नेटिक फील्ड उतना कम होता जाएगा। मतलब B is inversely proportional to R, मतलब डिस्टेंस बढ़ेगी और मैग्नेटिक फील्ड आपका कम होता जाएगा। चलिए डन। चलिए तो यहाँ तक हो चुका है। अब इसके बाद हम करते हैं क्वेश्चन सेक्शन नंबर ई, जिसमें हमारे पास मतलब क्या बोलते हैं, केस बेस्ड क्वेश्चन है। 37 टू 39 जो है केस बेस्ड क्वेश्चन है। तो ये पूरा का पूरा आप डेटा पढ़ लीजिएगा, ये वही ऑक्सीडेशन वगैरह का डेटा, मतलब जो नॉर्मल आप पढ़ के आए हो वही डेटा रहता है, थोड़ा सा केस बेस्ड इसको कर देते हैं। अब मुझे तो एक्सपीरियंस है, आप तो पढ़ेंगे, मैं आपको यहाँ पर सीधे सीधे क्वेश्चन करके देता हूँ, ठीक है ना। ये देखिए आपके सामने कुछ एक्टिविटी यहाँ पे दी है, रेडॉक्स रिएक्शन दी गई है। अब कह रहा है give two example of the oxidation reaction from the your everyday life. आपको बताना है कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन के कोई दो एग्जांपल अपनी एवरीडे लाइफ में। तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन का दो एग्जांपल हमारी डेली लाइफ में, एक है कोरोजन, एक है रेंसिडिटी, एक है कोरोजन, एक है rancidity. Explain using the reaction the oxidising agent present in the reaction 3 and reaction 6. Explain using reaction the ox explain using reaction the oxidizing uh, agent present in reaction 3 and uh, reaction 6. देखिए रिएक्शन नंबर 3 कौन है, ये रिएक्शन नंबर 3 है। ओके, ये देखिए आपकी रिएक्शन नंबर 3 है। ओके, और रिएक्शन नंबर 6 कहाँ है, ये आपकी रिएक्शन नंबर 6 है। तो मैंने दो आपको रिएक्शन बताई, रिएक्शन नंबर 3 बता दी, रिएक्शन नंबर 6 बता दी। अब क्या कह रहा है, explain using reaction the oxidising agent present in reaction number 3 and 6। देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या दिया है। देखिए C U S O four in third and C U O in 6। तो ठीक है, ज़्यादा इसने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करा। देखिए C U S O four क्या कर रहा है, यहाँ पे जिंक को ऑक्सीडाइज कर रहा है, तो C U S O four यहाँ पे क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और यहाँ पर कॉपर ऑक्सीडाइज किसको ऑक्सीडाइज कर रहा है, हाइड्रोजन को, इसलिए यहाँ पर कॉपर ऑक्साइड क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। चलिए नेक्स्ट करते हैं, अगला पार्ट देखेंगे। ओके, <clears throat> अगला पार्ट देखिए क्या कह रहा है, out of the oxidation and reduction which reaction takes place at anode and cathode. Okay, बहुत बढ़िया, मतलब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के बारे में पूछा गया है कि कौन सी रिएक्शन एनोड और कैथोड पे लेती है। तो मैंने इसकी शॉर्ट ट्रिक बताई थी, ओ भी वॉवेल है और ए भी क्या है, वॉवेल है, तो ए वॉवेल वॉवेल को साथ में कर दो, मतलब ऑक्सीडेशन कहाँ पर एनोड पे होता है। Okay, oxidation takes place at anode and reduction कहाँ पे होता है, कैथोड पे होता है। तो ये इसकी ट्रिक से आप याद कर सकते हैं, O for vowel and A for vowel, तो वॉवेल वॉवेल साथ में रहेंगे, कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट साथ में रहेंगे, तो ऑक्सीडेशन कहाँ पे होता है, एनोड पे होता है, और जो रिडक्शन होता है वो कहाँ पे होता है, कैथोड पे होता है। चलिए ये भी कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद question number 38, An ecosystem defined as the structural functional unit of the biosphere comprising living organism। ये तो चलो सब ठीक है। इसके बाद question, give any two example of the artificial ecosystem. Artificial ecosystem का example, two example of artificial ecosystem are crop field and aquarium. ये है आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। दूसरा question, give some example of the biotic factors on the ecosystem. तो biotic factors of an ecosystem producers, consumer and decomposers हैं। देन इसके बाद में what are the decomposer, state the one role of decomposer in the ecosystem. तो decomposer are the micro organism which break down the complex organic compound into the dead organism into the simpler substance. Okay, फिर से पढ़ लेता हूँ, decomposers are the micro organism which break down the complex organic compounds in dead organisms into simpler substances. Role of the decomposers in an ecosystem as follows: clean the environment, help the nutrients recycling and maintain soil fertility. ये हो गया। चलिए अगला देखिए, इसके बाद और वाला क्वेश्चन एक ही लाइन में, the number of the trophic level in a food chain is limited by. हाँ भाई, number of trophic level food chain, क्योंकि 10% लॉ रहता है और अगर ट्रॉपिक लेवल बढ़ते जाते हैं तो इतनी एनर्जी बचती नहीं है कि ऑर्गेनिज्म सस्टेन कर पाए, जिंदा रह पाए। It is because of 10% energy law passed on next higher trophic level in a food chain. As a result of this, there is a progressive decline in the energy level of the amount of energy available, energy level, and the amount of energy is available is not enough to sustain more than few trophic level in the food chain. Okay. चलिए देखिए, अब इसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 39 पे। ये क्वेश्चन नंबर 38 तक हो चुका। क्वेश्चन नंबर 39 देखिए, यहाँ पर एक बड़ी सी पूरी कथा कहानी लिखी हुई है भाई, वो तो ठीक है। चलो ये देखो क्या बना हुआ है। यहाँ पर एक आपके सामने कॉनकेव लेंस दिया हुआ है और रेज आ रही है पैरेलल और इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी से आ रही है तो कहाँ पे हो जाएंगी, फोकस पे हो जाएंगी। चलो अच्छी बात है, सब कुछ दिया हुआ है। मैं सीधे क्वेश्चन पे देखूंगा। Define the focal length of a concave lens. Concave lens की फोकल लेंथ क्या है? ओके, चलिए डेफिनेशन पढ़ते हैं कॉनकेव लेंथ की फोकल लेंथ क्या है। भाई पोल से लेकर के इसके जो फोकस तक की डिस्टेंस होती है, the distance between the focus and the optical centre of a concave lens is called focal length. चलिए ठीक है, अच्छी बात है। सेकंड क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कह रहा है। Draw a ray diagram to show the formation of the image of an object when it is placed between f1 and 2f1 in the front of concave lens. तो आपको बता रहा है कि f1 और 2f1 के बीच में, यहाँ पे f1 है और यहाँ पे 2f1 है, इसके बीच में अगर कोई लेंस की रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो आपको इसकी इमेज बतानी है, ठीक है ना। ठीक है, कौन सा लेंस आपको दिया गया, कॉनकेव लेंस आपको दिया गया। अगर इस सिचुएशन में आपके पास कोई इमेज रखी हुई है तो आपको बताना है। तो देखिए आपके पास में F1 है और ये आपके पास में 2F1 है, तो आपको पता है पहली चलने वाली रेस डाइवर्ज हो जाती है, दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी, उसी में आ जाएगी और ये आपकी इमेज बन जाएगी, ठीक है ना। क्योंकि कॉनकेव में दो ही केस बनते हैं, कॉनकेव में एक इन्फानाइट वाला है और एनीवेयर, तो एनीवेयर वाले में आ जाएगा, ये आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इसमें करने जैसा। अगला में न्यूमेरिकल दिया गया है, डाइवर्जेंट लेंस है, फोकल लेंथ, तो आपको पता है कॉनकेव की फोकल लेंथ क्या, डाइवर्जेंट लेंस कौन सा होता है, कॉनकेव ही होता है। फोकल लेंथ कितनी दी गई है, माइनस थर्टी ले लो क्योंकि कॉनकेव की नेगेटिव होती है। At what distance should the object of height 5 centimetre in the optical centre of the lens be placed, मतलब आपसे यू पूछा गया है और आपसे हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट कितनी दी गई 5, so that the image formed is 15 centimetre away from the lens. मतलब आपको यू भी जो है वो कितना बोला गया है, v जो है आपको बोला गया 15 बोला गया है। अब देखिए यहाँ पे v आप माइनस फिफ्टीन लेंगे क्योंकि जो इमेज बनती है डाइवर्जेंट लेंस में वो इसी तरफ बनती है, है ना, तो मतलब माइनस फिफ्टीन लेंगे। चलिए तो सॉल्व कर, u देखिए h दिया है, v दिया है, u फाइंड करना है और f आपको दी गई माइनस थर्टी। चलिए फॉर्मूला लगा दीजिए, देखिए u की वैल्यू कितनी आ गई माइनस, अरे भाई u तो दिया हुआ था ना, हम्म, v दिया था सॉरी, तो u की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में माइनस थर्टी, मतलब ऑब्जेक्ट जो होगा माइनस थर्टी सेंटीमीटर पे होगा। ओके, ये ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस आ चुकी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद और वाला क्वेश्चन क्या है, the image of the object form by a concave lens is magnification one by two, the sum of the distance of the object and image respectively of the lens is 60 centimetre. कह रहा है कि जो सम है <clears throat> The sum of the distance of the object and its image respectively from the lens is 60 centimeter, what is the focal length? देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन ये है ट्रिकी लेवल का, इसको मैं कहूँगा रीड बिफोर एग्जाम, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि लेंस से जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है और इमेज की डिस्टेंस है वो आपको 60 दी जा रही है, और कौन सा लेंस है, कॉनकेव है। तो एक आपको देखो इस तरीके से u plus v equal to कितनी है, 60 है, ओके, और m equal to कितना दिया है, वन बाई टू, तो m equal to one by two दिया हुआ है। यहाँ पर आपको पता है कि कॉनकेव में कैसी इमेज बनती है, वर्चुअल, तो m equal to plus one by two, तो v upon u equal to one by two, तो v equal to कितना हो गया, v equal to हो गया u by two. अब आप एक काम करिए, u को कितना ले लीजिए, माइनस एक्स ले लीजिए, तो v कितना बन जाएगा, माइनस एक्स बाई टू, क्योंकि v equal to कितना है, u by two है, तो u को आपने माइनस एक्स ले लिया तो v कितना बन गया, minus x by two, u plus v equal to sixty है, तो minus x plus minus x by two का मॉड इक्वल टू सिक्सटी, तो यहाँ से x इक्वल टू कितना आ गया, चालीस आ गया सॉल्व करने पर, तो u equal to कितना हो गया, माइनस फोर्टी, और v equal to कितना हो गया, माइनस ट्वेंटी। अब यहाँ से आप सॉल्व कर दीजिए तो आपके पास में फोकल लेंथ आ जाएगी। फोकल लेंथ कितनी आ रही है, माइनस फोर्टी सेंटीमीटर आपकी फोकल लेंथ आ चुकी है। चलिए तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमारा ये पेपर का जो मोस्ट ऑब्वियस टाइप का पेपर है, आपने जो चाहा था कि इस पेपर को मैं पूरा कराऊं, ये मोस्ट ऑब्वियस जो पेपर है इसको मैंने पूरा करा दिया है और इसको आप आज पढ़ के जाइए। ओके, I hope, और मैं मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि कल जो आपका पेपर होने वाला है इसमें आपको बहुत फ़ायदा।